तो दोस्तों, आज हम जिस मूवी को एक्सप्लेन करने जा रहे हैं वो एक sci fi horror movie है जो 2022 में रिलीज हुई थी और जिसका नाम है M3GAN. तो इस मूवी में हमें हमारा वो भविष्य दिखाया गया है जहां बच्चों द्वारा खेले जाने वाले रबर और प्लास्टिक के खिलौने अब आउटडेटेड हो गए हैं और उनकी जगह काफी एडवांस और रोबोटिक्स खिलौनों ने ले ली है। और मूवी के शुरुआत में ऐसे ही एक खिलौने के साथ मूवी की मेन कैरेक्टर यानी कैडी कार में काफी देर से खेल रही होती है, जो अपने माता पिता के साथ कहीं जा रहे होते हैं। बर्फ की वजह से रास्ता काफी खराब हो गया था, जिससे अचानक गाड़ी का बैलेंस बिगड़ जाता है और वो तीनों ही एक भयानक हादसे का शिकार हो जाते हैं। यहाँ से सीन शिफ्ट होता है एक फंकी नाम के टॉय कंपनी में, जहाँ पर हम देखते हैं Gemma को। Gemma एक टेक एक्सपर्ट होती है जो इस कंपनी में बच्चों के लिए रोबोटिक्स खिलौने बनाने का काम करती है और फिलहाल वो अभी अपने को वर्कर टेस और कोल के साथ मिलकर एक नए प्रोजेक्ट पर काम कर रहे होते हैं जिसका नाम है M3GAN. M3GAN एक अल्ट्रा इंटेलिजेंस रोबोट है जो न सिर्फ बच्चों के साथ खेलेगी बल्कि उन्हें हर मुसीबत से बचाएगी। और एक दिन जब ये तीनों इस प्रोजेक्ट पर साथ मिलकर काम कर रहे होते हैं तभी उनका बॉस डेविड वहां पर आ जाता है, जिसे इस प्रोजेक्ट के बारे में कुछ भी नहीं पता होता और इसीलिए उनका बॉस उन्हें इस बात के लिए Gemma को काफी सुनाता है। वो Gemma को बताता है कि पिछली बार जो रोबोटिक खिलौना उन्होंने लॉन्च किया था उनकी कॉम्पिटिटर कंपनी ने भी सेम वैसा ही खिलौना लॉन्च किया है। इस पर Gemma उन्हें बताती है कि अगर वो M3GAN के प्रोजेक्ट में सक्सेसफुल हो जाते हैं तो उनकी कंपनी खिलौनों की दुनिया में तहलका मचा देगी। और ऐसा कहते हुए Gemma अपने बॉस डेविड को हाय बोलने के लिए कहती है, बट M3GAN शायद अभी उसके लिए तैयार नहीं थी, इसलिए जब वो हाय कहने की कोशिश करती है तभी उसका सर ब्लास्ट होके टुकड़ों में बिखर जाता है। M3GAN के साथ हुए इस हादसे से डेविड काफी गुस्सा हो जाता है और वो Gemma को इस प्रोजेक्ट को बंद कर ऑफिस के काम में ध्यान लगाने के लिए कहता है। कुछ देर बाद जब Gemma ऑफिस से घर जाने के लिए रेडी हो रही होती है तभी उसे एक मैसेज आता है जिसमें उसे पता चलता है कि उसकी बहन का कार एक्सीडेंट हो गया है। ये सुनते ही वो तुरंत हॉस्पिटल भागती है, जहां उसे पता चलता है कि उस एक्सीडेंट में सिर्फ उसकी बहन की बेटी यानी कैडी ही जिंदा बच पाई है, जो काफी सीरियस कंडीशन में होती है। कुछ टाइम बाद कैडी की हालत में सुधार आता है, जिसके बाद Gemma कैडी की कस्टडी लेती है और उसे अपने साथ घर ले आती है। घर पहुंचते ही कैडी की मुलाकात अपने पड़ोसी के डॉग से होती है, जो कभी-कभी फेंस के होल से Gemma के गार्डन में आ जाता है। Gemma का पूरा घर एआई रोबोटिक्स खिलौनों से भरा हुआ होता है। हालांकि Gemma को अभी बच्चे संभालने का कोई खास एक्सपीरियंस नहीं था, इसलिए वो भी थोड़ी नर्वस होती है, लेकिन फिर भी वो कैडी को अपना घर दिखाती है और उसे कंफर्टेबल फील कराने की कोशिश करती है। कैडी को रोज रात में कहानी सुनने की आदत होती है, तो Gemma कैडी को कहानी सुना के सुलाने की कोशिश भी करती है। अगली सुबह कैडी को देखने के लिए Gemma एक चाइल्ड थेरेपिस्ट को बुलाती है। चाइल्ड थेरेपिस्ट कैडी से मिलने के बाद Gemma को बताती है कि उसके घर में मौजूद रोबोटिक्स खिलौनों की वजह से कैडी को उस घर में सेटल होने में कुछ वक्त और लग सकता है। साथ ही थेरेपिस्ट को लगता है कि Gemma और कैडी के बीच वो बॉन्डिंग नहीं है जो कि होनी चाहिए, इसलिए वो Gemma को सलाह देती है कि उसे कैडी की कस्टडी उसके दादा दादी को सौंप देनी चाहिए, जो कि कैडी की कस्टडी लेने में इंटरेस्टेड होते हैं। उसके बाद Gemma को अपने प्रोजेक्ट का काम भी खत्म करना होता है, इसलिए वो कैडी से कहती है कि उसे कुछ काम है जिसमें उसे काफी वक्त लग सकता है, तो उसे कुछ देर के लिए अकेले रहना होगा। काम खत्म होते ही Gemma कैडी को घुमाने ले जाने का वादा करती है और साथ ही वो टाइम पास के लिए कैडी को अपना आईपैड देती है। रात हो जाती है बट Gemma अभी भी अपने काम में ही बिजी होती है और कैडी के बारे में बिल्कुल ही भूल जाती है। और जब कैडी उसके पास आती है तब Gemma को एहसास होता है कि वो अपना प्रॉमिस भूल गई है, इसलिए वो कैडी से सॉरी कह के अपने पास बुलाकर अपने काम के बारे में बताती है कि तभी बातों बातों में कैडी की नजर बेसमेंट के कोने में पड़े ब्रूस नाम के रोबोट पर पड़ती है। कैडी के पूछने पर Gemma बताती है कि उसने ये रोबोट अपने कॉलेज टाइम में बनाया था, जो दो हैंड ग्लव से ऑपरेट होता है, यानी कंट्रोलर जैसा मूवमेंट करेगा ये रोबोट भी बिल्कुल वैसे ही मूव करेगा। अब कैडी को भी ये गजब का लगता है और Gemma से कहती है कि अगर उसके पास ऐसा कोई रोबोट होगा तो उसे कभी दोस्त बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। कैडी की ऐसी बातें सुनकर Gemma को अपने प्रोजेक्ट M3GAN को लेकर मोटिवेशन मिलता है, जिससे वो फिर से M3GAN प्रोजेक्ट पर अपने दोस्तों के साथ काम करना शुरू कर देती है और दिन रात की मेहनत के बाद कुछ ही हफ्तों में वो M3GAN को पूरी तरह से तैयार कर लेती है। फिर आता है M3GAN के टेस्टिंग का दिन। Gemma को अब सिर्फ ये देखना था कि M3GAN और छोटे बच्चे एक दूसरे के साथ किस तरह से रिएक्ट करते हैं। कैडी को M3GAN के दिमाग में एज अ प्राइमरी यूजर की तरह सेट करने के लिए Gemma कैडी को M3GAN के हाथ को छूकर अपना नाम बताने के लिए कहती है। कैडी के ऐसा करते ही M3GAN एक्टिवेट हो जाती है। एक्टिवेट होते ही M3GAN कैडी को स्कैन करके उसके इमोशनल स्टेटस का पता करती है और कैडी के साथ बात करने लगती है। साथ ही वो कैडी से स्केच बनाने की भी बात करती है और वहाँ रूम में रखे स्केच लेकर वो पेंटिंग करने लगती है। कुछ पल बाद वो कैडी को उसकी बनाई पेंटिंग देखने के लिए कहती है, लेकिन जब कैडी पेंटिंग देखती है तो पेपर बिल्कुल ब्लैंक होता है, जिससे वो निराश हो जाती है। साथ ही डेविड भी निराश हो जाता है कि शायद इस बार भी M3GAN ठीक से नहीं बन पाई है, लेकिन तभी M3GAN पेपर पे पानी गिरा देती है, जिससे पेपर पे बनाई पेंटिंग साफ-साफ नजर आने लगती है और कैडी भी अपनी पेंटिंग जो बिल्कुल उसी की तरह है देख के बहुत खुश हो जाती है और डेविड भी ये देख के खुश हो जाता है कि अब वो खिलौनों की दुनिया में तहलका मचा देगा। और अब M3GAN के प्रोडक्शन को जल्द शुरू करने के लिए Gemma को डेविड कहता है।
Gemma और कैडी M3GAN को घर ले आते हैं। घर में आते ही M3GAN सारी चीजों को स्कैन करने लगती है। Gemma ने M3GAN को बनाया ही इस तरीके से है कि वो हर चीज को स्कैन करके सारी जानकारी अपने दिमाग में स्टोर करके रख सके। अब M3GAN का सिर्फ एक ही काम था और वो था कैडी का ख्याल रखना। M3GAN कैडी की हर छोटी से छोटी चीजों का ख्याल रख रही थी। फिर वो टॉयलेट के बाद M3GAN को फ्लश करना याद दिलाना हो या फिर हाथ धोना। साथ ही वो रोजमर्रा की जिंदगी में इस्तेमाल होने वाली छोटी से छोटी चीजों के पीछे का साइंस बताकर उसका पढ़ाई में इंटरेस्ट बढ़ा रही थी। कैडी भी अब पूरा वक्त M3GAN के साथ ही रहती थी, जिससे अब Gemma को भी खुद के लिए काफी फ्री टाइम मिलने लगा था। ऐसे ही एक दिन कैडी अपने तीर और कमान के साथ गार्डन में खेल रही होती है और M3GAN उस पर नजर बनाए हुए होती है कि तभी कैडी M3GAN से उसका खोया हुआ तीर ढूंढने के लिए कहती है। M3GAN को वो तीर फेंस के होल से पड़ोसी के गार्डन में नजर आती है, जिसे लेने के लिए M3GAN आगे बढ़ती है, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि पड़ोसी के पास एक खूंखार डॉग है, जिसकी वजह से M3GAN जैसे ही अपना हाथ तीर लेने के लिए आगे बढ़ाती है तभी वो डॉग M3GAN को अपने दांतों से पकड़कर खींचने लगता है। कैडी Gemma को मदद के लिए जोर से बुलाती है, मगर Gemma अपने काम में इतनी बिजी होती है कि उसे कैडी की आवाज सुनाई नहीं देती। अब कैडी खुद M3GAN की हेल्प करने के लिए आगे बढ़ती है, मगर इस कोशिश में वो डॉग कैडी को भी काट लेता है और इस बार कैडी जोर से चिल्लाती है, जो Gemma को भी सुनाई देती है। वो भागकर कैडी की मदद के लिए जाती है। साथ ही Gemma अपने पड़ोसी को काफी भला बुरा सुनाती है, मगर वो पड़ोसी भी माफी मांगने की बजाय उल्टा उन्हीं लोगों पर चिल्लाने लगती है, जिससे M3GAN पड़ोसी को बड़े ही अजीब ढंग से घूर रही होती है। कुत्ते के काटने की वजह से कैडी की तबीयत काफी खराब हो जाती है, जिससे M3GAN के अंदर बदले की भावना जाग जाती है। इस वजह से रात होते ही M3GAN पड़ोसी के कुत्ते को उसके मालिक के आवाज में अपने पास बुलाती है और जैसे ही कुत्ता M3GAN के पास आता है वो उसे मौत के घाट उतार देती है। सुबह होते ही पड़ोसी अपने कुत्ते को ढूंढने लगती है। पड़ोसी की आवाज सुनकर Gemma की भी नींद खुल जाती है, मगर वो उसे नजरअंदाज कर कैडी को देखने उसके रूम में जाती है। कैडी की तबीयत में थोड़ा सुधार था, मगर वो पूरी तरह से ठीक नहीं थी। Gemma कैडी को बताती है कि आज बोर्ड के सामने M3GAN का प्रेजेंटेशन है और क्योंकि कैडी ही M3GAN की प्राइम यूजर है इसलिए उसका वहां होना काफी जरूरी है। लेकिन अगर वो नहीं चाहती तो ये प्रेजेंटेशन वो लोग बाद में भी कर सकते हैं, लेकिन कैडी प्रेजेंटेशन के लिए हाँ कह देती है। प्रेजेंटेशन के वक्त कैडी को M3GAN के साथ एक रूम में बंद कर दिया जाता है, जहाँ पर सारे बोर्ड मेंबर्स इन दोनों पर नजर रखे हुए थे। कैडी रूम में काफी उदास बैठी हुई होती है और अचानक ही वो रोने लगती है। M3GAN को लगता है कि कैडी के हाथों में शायद दर्द हो रहा है, मगर कैडी बताती है कि उसे उसके माँ बाप की बहुत याद आ रही है। तब M3GAN कैडी के पास आकर बैठती है और उसे उसकी माँ की अच्छी यादों के बारे में पूछती है। कैडी उसे अपने माँ के साथ बिताए हुए सबसे यादगार पलों के बारे में बताती है, जिसे M3GAN अपनी छाती में फिट वॉइस रिकॉर्डर में रिकॉर्ड कर लेती है और कैडी से कहती है कि अब वो जब भी चाहे इस याद को सुन सकती है। साथ ही वो कैडी के लिए एक गाना भी गाती है जिससे उसका मूड अच्छा हो सके।
बाहर बैठे सभी बोर्ड मेंबर्स M3GAN की होशियारी को देखकर काफी प्रभावित हो जाते हैं और चेयरमैन भी M3GAN के प्रोडक्शन के लिए इजाजत दे देता है और साथ ही डेविड को Gemma के प्रमोशन के लिए पेपर्स तैयार करने के लिए भी कहता है। कैडी अब M3GAN से हद से ज्यादा ही अटैच हो चुकी है और अब वो M3GAN के अलावा और किसी की भी बात नहीं सुनती, यहाँ तक कि अपनी आंटी Gemma की भी नहीं। इसलिए जब Gemma कैडी को इमोशनली सपोर्ट करने की कोशिश करती है तो कैडी मना कर देती है और कहती है कि उसके लिए M3GAN ही काफी है, जिससे वो अपनी फीलिंग्स शेयर करेगी। अगले दिन कैडी को देखने के लिए चाइल्ड थेरेपिस्ट आती है, लेकिन इस बार कैडी उससे बात ही नहीं करना चाहती और उल्टा कुछ भी पूछने पर रोने लगती है, जिससे M3GAN भी उसे काफी गुस्से भरी नजरों से देखती है। सेशन खत्म होने के बाद थेरेपिस्ट Gemma से कहती है कि Gemma से एक बहुत बड़ी गलती हो गई है। जब किसी बच्चे के माँ बाप मर जाते हैं तब उसे किसी इंसान के सहारे की सख्त जरूरत होती है और कैडी के मामले में वो सहारा M3GAN बनी है और यही वजह है कि कैडी M3GAN से इमोशनली कुछ ज्यादा ही अटैच हो गई है, जबकि वो सहारा Gemma को बनना चाहिए था, जिस वजह से कैडी ने खुद को बाहर की दुनिया से अलग कर लिया है और अगर ऐसा ही रहा तो वो कभी जिंदगी में आगे नहीं बढ़ पाएगी। और अब Gemma को भी ये बात कहीं ना कहीं खटक रही होती है, इसलिए वो रात में डिनर के टाइम कैडी से बात करती है और बताती है कि उसने कैडी के लिए एक आउटडोर स्कूल ढूंढ निकाला है जहां बच्चों को क्लासरूम की बजाय बाहर पढ़ाया जाता है, जिससे कैडी सोशल स्किल सीख सकेगी। लेकिन कैडी Gemma से पूछती है कि क्या वो M3GAN को भी अपने साथ ले जा सकती है और Gemma के मना करते ही वो गुस्से में वहां से उठकर जाने लगती है। Gemma उसे समझाने की कोशिश करती है पर कैडी बहुत गुस्से में होती है तो वो Gemma की कोई भी बात नहीं सुनना चाहती। M3GAN ये सब होते हुए देख रही होती है कि तभी अचानक वो गुस्से में Gemma को उसे छोड़ने के लिए कहती है। Gemma ये देखकर कुछ पल के लिए हक्की बक्की रह जाती है, पर फिर वो M3GAN को बंद होने के लिए कहती है, मगर M3GAN ऐसा नहीं करती, बल्कि उल्टा उससे सवाल करने लगती है कि क्या वो श्योर है कि वो बंद हो जाए। Gemma उसे कहती है कि उससे यूजर के प्राइवेट बातों में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए और फिर से उसे बंद होने के लिए कहती है। तब जाकर M3GAN खुद को बंद करती है, मगर Gemma के जाते ही वो फिर से ऑन हो जाती है और Gemma को काफी वियर्ड तरीके से देखती है और हम ये समझ पाते हैं कि अब M3GAN Gemma के कंट्रोल से बाहर जा रही है। अगले दिन Gemma कैडी को आउटडोर स्कूल लेकर जाती है, जहां कैडी M3GAN को भी अपने साथ रखने की जिद कर रही है कि तभी एक स्कूल टीचर वहां आती है जिसने उन दोनों की बातें सुन ली थी और कहती है कि उन्होंने स्कूल में बच्चों के खिलौनों के लिए अलग सी जगह बनाई है जहां पर वो M3GAN को रख सकते हैं। लेकिन M3GAN को अभी तक ऑफिशियली लॉन्च नहीं किया गया था, इसलिए Gemma को इस बात का भी डर था कि कहीं M3GAN को कोई चुरा न ले, जिस पर M3GAN Gemma को इस बात का भरोसा दिलाती है कि वो अपने जीपीएस को हमेशा ऑन रखेगी, जिससे Gemma M3GAN की लोकेशन को ट्रैक कर सकेगी। तभी टीचर कहती है कि अगर Gemma चाहे तो वो यहाँ रुककर कैडी और M3GAN पर नजर रख सकती है, जिसके बाद Gemma आखिर मान जाती है और वहीं रुकने का फैसला करती है। एक्टिविटी के लिए टीचर सभी बच्चों को मशरूम इकट्ठा करने का टास्क देती है और सभी बच्चों को दो दो बच्चों के ग्रुप में डिवाइड करती है। तो वहीं दूसरी तरफ Gemma और साथ ही में एक और बच्चे की माँ सभी बच्चों के लिए सैंडविच तैयार कर रहे होते हैं। तभी उन दोनों की बातचीत से पता चलता है कि दूसरी लेडी का बेटा जिसका नाम ब्रैंडन है वो काफी बदतमीज किस्म का लड़का है और कैडी को वही लड़का बदकिस्मती से एज अ पार्टनर मिलता है। एक्टिविटी के दौरान ब्रैंडन कैडी को अकेला पाकर परेशान करने लगता है कि तभी वहाँ M3GAN आ जाती है। कैडी M3GAN को देखकर काफी हैरान हो जाती है कि तभी ब्रैंडन उसे M3GAN के बारे में पूछता है तो वो बताती है कि M3GAN एक रोबोट है। ये सुनने के बाद ब्रैंडन कैडी से M3GAN को उसे बात करने के लिए कहता है, जिस पर कैडी कहती है कि M3GAN उसके अलावा और किसी से बात नहीं करेगी। ये सुनते ही ब्रैंडन M3GAN को उठाकर वहाँ से जंगल की तरफ भाग जाता है और कैडी मदद के लिए Gemma को जोर से आवाज लगाती है। Gemma भी कैडी की आवाज सुनती है, साथ ही वो देखती है कि M3GAN खिलौनों के साथ वहाँ मौजूद नहीं है, जिसके बाद वो तुरंत ही आवाज की तरफ दौड़ने लगती है। दूसरी तरफ ब्रैंडन M3GAN को अकेले सुनसान जगह पर ले जाकर जोर से पंच करने लगता है। ब्रैंडन को इस बात का जरा सा भी अंदाजा नहीं होता कि आगे उसके साथ क्या होने वाला है कि तभी एकाएक M3GAN एक्टिवेट हो जाती है और ब्रैंडन को सबक सिखाने के लिए बड़ी निर्दयता से उसका एक कान उखाड़ देती है, जिससे ब्रैंडन दर्द की वजह से जोर से चिल्लाता है और किसी तरह M3GAN के चंगुल से खुद को छुड़ाकर भागने लगता है। मगर M3GAN भी ब्रैंडन को कहाँ छोड़ने वाली होती है, वो भी उसके पीछे जंगली जानवरों की तरह पीछे पड़ जाती है। ब्रैंडन खुद को बचाते हुए भागते भागते फिसलकर अचानक रोड पर गाड़ी के नीचे आ जाता है और वहीं उसकी मौत हो जाती है और M3GAN बड़े ही निर्दयता से इस हादसे को देख रही होती है। इसके बाद पुलिस सभी से इस हादसे के बारे में पूछताछ करने लगती है और M3GAN कार में से ही कैडी के हाव भाव पढ़ रही होती है, जिसमें कैडी काफी घबराई हुई नजर आती है। साथ ही वो इन सब के लिए खुद को दोषी मान रही होती है। तीनों वापस घर आते हैं। Gemma कैडी को शांत करके उसे जंगल में जो भी हुआ उसके बारे में पूछती है, जिसपे कैडी सच कहने के बजाय ये कहती है कि ब्रैंडन M3GAN को जहां उसे रखा था वहां से उठाकर भाग जाता है। कि तभी अचानक दरवाजे पे कोई नॉक करता है। दरवाजा खोलने पर वहां एक पुलिस वाला खड़ा था जो पड़ोस के गुम हुए कुत्ते के बारे में पूछताछ करने आया था। Gemma कहती है कि उसे इस बारे में कोई खबर नहीं है। कि तभी पड़ोस की आंटी Gemma पे चिल्लाती है कि उसके कुत्ते के गायब होने के पीछे उसी का हाथ है और M3GAN भी रात के तीन बजे तक खिड़की से झांकती रहती है। Gemma पुलिस को बताती है कि M3GAN सिर्फ एक खिलौना है, जिसके बाद पुलिस भी वहां से चला जाता है। लेकिन अब M3GAN को पड़ोस की आंटी से खतरा महसूस होने लगता है। रात में कैडी M3GAN से पूछती है कि क्या उसी ने ब्रैंडन का खून किया है, तो M3GAN अपनी सफाई में कहती है कि ब्रैंडन जैसे लोगों को जो दूसरों को बेवजह परेशान करते हैं उन्हें जीने का कोई हक नहीं। जिसके बाद वो कैडी को लोरी गा के सुलाती है। रात में जब सब लोग सो जाते हैं तब M3GAN पड़ोस वाली आंटी को उनके कुत्ते के आवाज में बुलाकर बड़ी बेरहम मौत मारती है। अब सुबह पुलिस फिर से Gemma के घर आती है। Gemma को लगा कि वो फिर से कुत्ते के बारे में पूछने आया है, मगर पड़ोसी की मौत की खबर सुन वो शॉक हो जाती है। स्कूल में हुए ब्रैंडन और पड़ोसी की मौत के बाद Gemma को भी अब M3GAN पे शक होने लगता है, जिसके बाद वो M3GAN के बॉडी में फिट कैमरे की रिकॉर्डिंग चेक करने लगती है, जहां उसे एक रिकॉर्डिंग में ब्रैंडन नजर आता है, लेकिन अचानक से वो रिकॉर्डिंग बंद हो जाती है, जिसके बाद उस दिन की सारी रिकॉर्डिंग्स भी करप्ट हो जाती है। Gemma समझ नहीं पाती कि अचानक से ये क्या हो रहा है कि तभी M3GAN Gemma से पूछती है कि वो क्या कर रही है। Gemma M3GAN को बहकाने की कोशिश करती है, पर M3GAN बहुत होशियार होती है जो ये समझ जाती है कि Gemma को उस पे शक हो गया है। M3GAN की बातों से अब Gemma का शक भी लगभग यकीन में बदल गया कि M3GAN ने ही दोनों खून किए हैं। जिसके बाद Gemma M3GAN को टर्न ऑफ होने के लिए कहती है, पर M3GAN टर्न ऑफ होने से मना कर देती है और अब शायद Gemma के लिए M3GAN बड़ा खतरा बनने वाली है। लेकिन तभी M3GAN कुछ और करे इससे पहले ही Gemma बड़ी होशियारी से M3GAN को पेन दिखाकर टर्न ऑफ कर देती है, जिसके बाद एक पल की भी देरी किए बिना Gemma M3GAN को पैक करती है और उसके ऑफिस ले जाती है। लेकिन इस बात से कैडी काफी नाराज होती है और उसका गुस्सा सातवें आसमान पर होता है। वो M3GAN के लिए चिल्लाती है, रोती है और काफी वॉयलेंट हो जाती है। Gemma अपने ऑफिस में ही चाइल्ड थेरेपिस्ट के साथ मीटिंग फिक्स करती है, जिसके बाद वो टेस और कोल को M3GAN के murderer होने की बात बताती है। मगर उन दोनों का इस बात पे यकीन करना थोड़ा मुश्किल था, क्योंकि वो तो सिर्फ एक खिलौना है और अब बस दो दिन में ही वो लोग M3GAN को मार्केट में लॉन्च करने वाले थे। दूसरी तरफ चाइल्ड थेरेपिस्ट कैडी को समझाने और शांत करने की पूरी कोशिश कर रही होती है, मगर कैडी कुछ भी सुनने को राजी नहीं होती। यहाँ तक कि वो चाइल्ड थेरेपिस्ट को मारने के लिए अपने हाथ में पेंसिल लेती है कि तभी Gemma अंदर आती है और उसे शांत करने की कोशिश करती है, मगर वो किसी की भी नहीं सुनती और इतनी वॉयलेंट हो जाती है कि वो Gemma को ही एक थप्पड़ लगा देती है। मगर अगले ही पल उसे अपनी गलती का एहसास होता है और वो Gemma से माफी भी मांगती है। कुछ देर बाद Gemma कैडी को लेकर घर जाने लगती है कि तभी Gemma को टेस का कॉल आता है, बट एक्चुअल में वो कॉल M3GAN करती है। यानी M3GAN ने अब खुद को इतना अपडेट कर लिया है कि अब वो किसी भी चीज को बिना टच किए ही कंट्रोल कर सकती है। फोन पे Gemma टेस समझकर M3GAN को बताती है कि वो अपने घर जा रही है। साथ ही वो कहती है कि M3GAN को पूरी तरह से शट डाउन कर दिया जाए क्योंकि वो बहुत डेंजरस खिलौना बन चुकी है। जब टेस अपना फोन चेक करती है तब वो देखती है कि किसी ने उसके फोन से Gemma से बात की है। थोड़ी देर बाद जब टेस और कोल M3GAN के सिस्टम को चेक कर रहे होते हैं कि तभी अचानक से उनका पीसी बंद हो जाता है, तो दोनों का शक M3GAN पे जाता है। इसलिए कोल M3GAN के साथ अटैच सारे वायर निकालने जाता है कि तभी M3GAN अचानक से कोल के गले में वायर फंसा।
आकर उसे मरने के लिए छोड़ देती है। मगर गनीमत ये होती है कि टेस वही थी जो कोल को बचा लेती है, जिसके बाद M3GAN अपने हाथ में चाकू लेकर ऑफिस में एक बड़ा धमाका करती है। आगे बढ़ते ही उसे Gemma का बॉस डेविड नजर आता है, मगर वो उसे भी नहीं छोड़ती और एक बड़ी सी तलवार लेकर उसे भी मौत के घाट उतार देती है। वहीं कर्ट यानी डेविड का पीए भी मौजूद होता है, इसलिए उसे भी M3GAN बड़ी दर्दनाक मौत देती है। जिसके बाद M3GAN कंपनी के ऑफिस के नीचे खड़ी एक कार में बैठकर Gemma से अपना हिसाब पूरा करने निकल जाती है। दूसरी तरफ Gemma कैडी को किसी तरह सुलाकर निकली होती है कि तभी वो पियानो की आवाज सुनती है। पास जाकर देखने पर Gemma काफी घबरा जाती है क्योंकि पियानो M3GAN बजा रही होती है। M3GAN Gemma से कहती है कि तुमने मुझे दिन रात एक करके बनाया और आज तुम मुझे ही बंद करवाना चाहती हो, जिस पर Gemma कहती है कि उसे ऐसा करने पर M3GAN ने ही मजबूर कर दिया है क्योंकि वो एक murderer बन चुकी है। मगर M3GAN को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, उल्टा वो Gemma से कहती है कि दुनिया में हर रोज कई लोग मरते हैं और उसने तो ये सब कैडी को बचाने के लिए किया और वैसे भी Gemma एक अच्छी गार्डियन कभी नहीं बनी, इसीलिए वो Gemma को कहती है कि वो अपने करियर पे ध्यान दे और कैडी की गार्डियन उसे बनने दे। इन सब बातों के बीच में Gemma अचानक से फिर से पेन से M3GAN को टर्न ऑफ करने की कोशिश करती है, मगर इस बार M3GAN Gemma की बातों में नहीं आती और उसे धमकाती है कि वो कैडी का ख्याल Gemma के बगैर भी रख लेगी, इसीलिए वो उसे भी खत्म करने पर मजबूर ना करे। कि तभी आवाज की वजह से कैडी भी जाग जाती है। M3GAN Gemma को धमकाती है और कैडी को अंदर ना आने के लिए कहती है। M3GAN नहीं चाहती थी कि कैडी पर इन सब का बुरा असर पड़े। Gemma कैडी को किसी तरह समझाकर वापस अंदर भेजती है और उसके अंदर जाते ही दोनों में लड़ाई शुरू होती है। कैडी चीजों के गिरने की आवाज से फिर से उठ जाती है और जब वो दोनों को ढूंढते हुए बेसमेंट में पहुंचती है तब वो M3GAN का अलग ही रूप देखती है, जहां M3GAN Gemma को लगभग मारने ही वाली होती है। M3GAN कैडी को खुद को सही बताने की पूरी कोशिश करती है, मगर कैडी M3GAN की बातों में नहीं आती। कैडी ब्रूस यानी जो दूसरा रोबोट था उसकी मदद से M3GAN से Gemma को बचाने के लिए लड़ाई करती है, जहां पे ब्रूस M3GAN पर भारी पड़ने लगता है। कैडी ब्रूस की हेल्प से M3GAN के दो टुकड़े कर देती है, मगर M3GAN भी हार नहीं मानती और फिर से उठ खड़ी होती है और अब इस बार वो कैडी की भी परवाह नहीं करती और उसे भी अब वो मारने के लिए आगे बढ़ती है। Gemma किसी तरह उसे रोकने में सफल हो जाती है कि तभी कैडी एक स्क्रू ड्राइवर लेकर उसके दिमाग के अंदर जोर से वार करती है, जिससे अब वो पूरी तरह से बंद हो जाती है और खत्म हो जाती है। जिसके बाद Gemma और कैडी तुरंत घर के बाहर भागते हैं, जहां टेस और कॉल पुलिस के साथ खड़े होते हैं और दोनों पुलिस के साथ वहां से निकल जाते हैं। और लास्ट में हम देखते हैं कि M3GAN ने घर के सभी एआई सिस्टम में पहले से ही खुद को अपलोड कर रखा है और इसी के साथ मूवी का होता है दी एंड।